जीवन खत्म हुआ तो जीने का ढंग आया, जब क्षमा बुझ गई तो महफिल में रंग आया। जीवन खत्म हुआ तो जीने का ढंग आया, जब क्षमा बुझ गई तो महफिल में रंग आया। मन की मशीनरी ने तब ठीक चलना सीखा, मन की मशीनरी ने तब ठीक चलना सीखा, जब बूढ़े तन के हर एक पुर्जे में जंग आया। मन की मशीनरी ने तब ठीक चलना सीखा, जब बूढ़े तन के हर एक पुर्जे में जंग आया। गाड़ी निकल चुकी तो घर से चला मुसाफिर, गाड़ी निकल चुकी तो घर से चला मुसाफिर, आयुष हाथ मलता वापस, मायूस हाथ मलता वापस बेरंग आया। गाड़ी निकल चुकी तो घर से चला मुसाफिर, मायूस हाथ मलता वापस बेरंग आया। फुर्सत के वक्त में ना सुमिरन का वक्त निकाला, फुर्सत के वक्त में ना सुमिरन का वक्त निकाला, उस वक्त वक्त मांगा जब वक्त तंग आया। जीवन के वक्त में ना सुमिरन का वक्त निकाला, उस वक्त वक्त मांगा जब वक्त तंग आया। जीवन खत्म हुआ तो जीने का ढंग आया, जब क्षमा बुझ गई तो महफिल में रंग आया। आयु ने जबकि तेरी हथियार फेंक डाले, आयु ने जब तेरी हथियार फेंक डाले, यमराज फौज लेकर करने को जंग आया। जीवन खत्म हुआ तो जीने का ढंग आया, जब क्षमा बुझ गई तो महफिल में रंग आया। ऐसा अपने जीवन में ना आए इसलिए सावधान रहना। जीवन खत्म हो जाए तब जीने का ढंग आए ना ना। आयु जब कि तेरी हथियार फेंक डाले, तेरी जिंदगी हथियार फेंक दे और यमराज फौज लेकर आए, ना ना, तेरी आयु साधन श्वास का हथियार सहित हो, तभी तो अपना काम बना लेना। मन की मशीन ने तब ठीक चलना सीखा जब बूढ़े तन के हर एक पुर्जे में जंग आया। बूढ़े शरीर के हर पुर्जे में जब जंग आया तो मन समझता है संसार कुछ नहीं, कोई सार नहीं, कोई अपना नहीं, कोई ऐसा है, बस देख लिया कुछ भी नहीं है। लेकिन ये देखने की अक्कल तब आती है जब सब कुछ हाथ से निकल जाता है। ना सत्संग कहता है उसके पहले जीवन खत्म हुआ तो जीने का ढंग आया ना, जीवन होते ही जीने का ढंग सीख ले। जब क्षमा बुझ गई तो महफिल में रंग आया, क्षमा जलते ही महफिल में रंग ला दे भैया। मन की मशीन ने तब ठीक चलना सीखा जब बूढ़े तन के हर एक पुर्जे में जंग आया। बूढ़े तन के हर एक पुर्जे में जंग आए उसके पहले मन की मशीनरी को ठीक चलाने की कला सिखाते श्री कृष्ण, तुम सीख लो। काम बनाने की युक्ति देते कृष्ण, अपना काम बना लो। गाड़ी निकल चुकी तो घर से चला मुसाफिर, मायूस हाथ मलता वापस बेरंग आया। गाड़ी निकल गई फिर चले नहीं, नहीं, गाड़ी निकलने की पहले ही हम पहुंच जाएं। गाड़ी चल पड़े उसके पहले हम अपनी सीट रिजर्व करा लेते हैं। ऐसे ही जीवन की गाड़ी हाथों से निकल चले उसके पहले जीवनदाता की मुसाफिरी कर ले, वो बड़भागी है, हिम्मतवान है। फुर्सत के वक्त में ना सिमरन का वक्त निकाला, उस वक्त वक्त मांगा जब वक्त तंग आया। आखिरी श्वास गिन रहे और फिर सोच रहे कि भगवान थोड़ा सा जी लेता, भजन कर लेता, थोड़ा सा जी देता, शांति परम शांति पा लेता। नहीं, इसी जीवन काल में शांति और पर, परम शांति का प्रसाद पा ले। उस शांति और परम शांति का प्रसाद पाने का तेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और सहज स्वाभाविक तू पा सकता है। केवल विकारों के उस वेग में अपने को बहने से थाम ले, और उसको थामने के लिए श्री कृष्ण कहते हैं श्रद्धावान लभते ज्ञानम। श्रद्धालु उस परम ज्ञान को पा लेता है जो सत है, जो चित्त है, जो आनंद स्वरूप है। जो सत नहीं वो ज्ञान स्वरूप भी नहीं हो सकता है। जो सत नहीं, ज्ञान स्वरूप नहीं, वो आनंद स्वरूप भी नहीं हो सकता है। जो सत है वो ज्ञान स्वरूप है। जो ज्ञान स्वरूप और सत स्वरूप है वही आनंद रूप है। अगर ज्ञान नहीं होगा तो आनंद कौन लेगा, आनंद किसको आएगा? इसलिए कवि ने कहा, कि शरीर के पुर्जों को जंग आ गई तब मन को अकल आई है। जीवन खत्म हुआ तो जीने का ढंग आया, जब क्षमा बुझ गई तो महफिल में रंग आया। मन की मशीनरी ने तब ठीक चलना सीखा जब बूढ़े तन के हर एक पुर्जे में जंग आया। बुढ़ापे में अकल आती कि यार कोई सार नहीं, अब तो bapuji के सत्संग में जाना चाहिए। बुढ़ापे में पता चलता है कि यार ये सब मतलब की दुनिया है, संसार में कुछ नहीं। Young person says life is full of joy, but wise person says life is full of sorrow. जवान समझते हैं कि जिंदगी मजा लेने के लिए है, लेकिन बूढ़े बुजुर्गों का अनुभव है कि जिंदगी दुखों से भरी है। वास्तव में असली जिंदगी तो परम सुख से भरी है, सत्य चित्त और आनंद आत्मा से। लेकिन नकली देह को और नकली विकारों को इतना महत्व दिया कि असली हम भूल गए। श्री कृष्ण कहते उस भूल को मिटाना हो तो श्रद्धा करो, तत्परता से चलो और थोड़ा संयम का आश्रय लो।